खनन किसी भी देश के लिए काफी महत्वपूर्ण होता है इसके जरिये ही खनिज पदार्थों और कई अन्य चीजों का भंडार हमें प्राप्थ होता है जमीन या पहाड पर खनिज पदार्थों की खोज में खुदाई करके बनाया गया गड़ा खदान कहलाता है आम तोड़ पर इसे खान, माइन भी कहा जाता है हर साल 4 एप्रेल को विश्वस्तर पर अंतराष्ट्रिय खदान जागरुक्ता दिवस International Day for Mind Awareness and Assistance in Mind Action मनाया जाता है यह दिवस लोगों के बीच खदान के प्रती जागरुक्ता फैलाने के लिए मनाया जाता है संयुक्त राष्ट्र महा सभाने 8 दिसंबर 2005 को हर साल 4 एप्रेल को अंतराष्ट्रिय खदान जागरुक्ता दिवस और खदान कार्य सहाइता दिवस के रूप में मनाया जाने की घोशना की थी इस दिवस को पहली बार 4 एप्रेल 2006 को मनाया गया था हर साल अंतराष्ट्रे खादान जागरुकता दिवस विशेश गतिविधियों के साथ मनाया जाता है जिसमें खनन गतिविधी, खादान जागरुकता अभियान तथा लेंड माइन्स के खत्रे के बारे में जागरुक करने के लिए कई कार्यक्रमों का आयोजन किया जाता है विसफोटक अवशेशों को हटाने और खतनाक शेत्रों को चिनहित करने और बार लगाने के प्रयासों की एक शिंखला है। साथ ही इसमें खान प्रभावित इलाकों के पीडितों की सहायता करना, खान पान की विवस्था और लोगों को इस महौल में सुरक्षित रहने के लिए जागरुक करना और उन देसों में राश्ट्रे खदान कारिक्षमता स्थापित करना और विक्सित करने में सहायता करना जह के लिए राज्योंद्वारा प्रयास, संयुक्त राष्ट्र और संबंधित संगठनों के साथ मिलकर सहायता की जाती है। साथी साथ राज्य सरकारों को ख़दान क्लियरिंग प्रोग्राम विक्सित करने के लिए भी तोथ सहायत किया जाता है। राष्ट्रिय और स्थानिय स्तर पर स्वास्थ्य और लोगों के जीवन में समाजिक और आर्थिक विकास को भी बढ़ावा दिया जाता है।